Hello, welcome back to the channel. आज देख रहे हैं CDs, DVDs and Blu-ray disc, इनके बीच में डिफरेंसेस। इन डिफरेंसेस को हम इनके कैरेक्टरिस्टिक्स की मदद से समझेंगे।
आगे बढ़ने से पहले CD का फुल फॉर्म होता है कॉम्पैक्ट डिस्क, DVD का फुल फॉर्म होता है डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क और blu-ray को blu ray disk ही कहा जाता है। ये तीनों ही ऑप्टिकल डिस्क फॉर्मेट्स हैं जो कि एक सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है।
तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक है स्टोरेज। तो हम स्टोरेज की बात करें तो CD का स्टोरेज लोएस्ट होता है अप टू 700 MBs। वहीं अगर हम DVD की बात करें तो DVD का स्टोरेज लार्जर देन CD होता है, लेकिन blu ray disc से कम होता है। अगर हम सिंगल लेयर DVD की बात करें तो ये हमें 4.7 GB का स्टोरेज देती है, और अगर हम डबल लेयर DVD की बात करें तो ये हमें लगभग 8.5 GB का स्टोरेज देती है। वहीं अगर हम blu ray disc की बात करें तो ये हाईएस्ट storage capacity हमें प्रोवाइड करती है, जिसके कुछ वेरिएंट्स हैं, जैसे कि सिंगल लेयर blu ray disc हमें 25 GB का और डबल लेयर 50 GB, triple layer 100 GB और वहीं अगर क्वाड्रिपल लेयर यानी कि चार लेयर वाली जो blu-ray डिस्क है वो हमें 128 GB तक का स्टोरेज प्रोवाइड करती है। चलिए आगे चलते हैं। अगर हम laser wavelength की बात करें तो CD की laser wavelength यानी होती है 780 नैनोमीटर, 780 नैनोमीटर, और ये रेड लेज़र का यूज़ करती है। वहीं DVD भी रेड लेज़र का यूज़ करती है, लेकिन लेकिन इसकी जो वेवलेंथ है ये CD की वेवलेंथ से कम होती है, जो कि है 650 नैनोमीटर, यानी कि CD की वेवलेंथ से शॉर्ट वेवलेंथ का इस्तेमाल करती है DVD. वहीं अगर हम blu ray disc की बात करें तो ये रेड लेज़र का ना यूज़ करते हुए ब्लू लेज़र का यूज़ करती है, क्योंकि इसकी जो वेवलेंथ है वो होती है और भी शॉर्ट, 405 यानी कि 450 नैनोमीटर। ये भी एक रीज़न है कि ये ब्लू लेज़र जो कि शॉर्ट वेवलेंथ की होने की वजह से ये हायर कैपेसिटी स्टोरेज प्रोवाइड करने में सक्षम है। ओके, चलिए आगे चलते हैं। एप्लीकेशंस कहाँ कहाँ पर एप्लीकेशंस हैं इसकी। सो सीडीज जो है वो प्राइमरीली ऑडियोज को स्टोर करने के लिए, ऑडियो फाइल फॉर्मेट्स को स्टोर करने के लिए यूज़ की जाती हैं। डीवीडीज की बात करें तो for videos, movies and series, जो मूवीज़ हैं, टीवी शोज हैं, उनकी सीरीज़ हैं, उनको स्टोर करने के लिए d.v.d. को इंट्रोड्यूस किया गया था। वहीं अगर हम blu ray disc की बात करें तो ये high definition videos, games and a large amount of data storage के लिए इस्तेमाल होती है, यानी इसका एप्लीकेशन एरिया ये है। वहीं अगर हम कंपैटिबिलिटी की बात करें तो CDs are compatible with CD players and कुछ dvd प्लेयर्स में भी सीडीज प्ले होती हैं। वहीं dvd जो है वो dvd सपोर्टेड प्लेयर्स पे प्ले होती हैं और ये cd फॉर्मेट को भी सपोर्ट करती हैं, यानी कॉम्पैक्ट डिस्क फॉर्मेट को भी सपोर्ट करती हैं। लेकिन अगर हम blu ray disc की बात करें तो special blu ray support required होता है और कुछ blu-ray प्लेयर्स जो हैं वो बैकवर्ड कॉम्पेटेबल होते हैं। बैकवर्ड कॉम्पेटेबल का मतलब क्या है कि वो dvd और cd को भी प्ले कर सकते हैं। आप इन पॉइंट्स में जो laser wavelength वाला पॉइंट है इससे आप ये जान गए होंगे blu ray disc में ब्लू लेजर का यूज होता है और dvd में या cd में रेड लेजर का यूज होता है। That is why blue layer वाले प्लेयर्स इन्हें सपोर्ट नहीं करते और इनको सपोर्ट करने वाले जो प्लेयर्स हैं वो blu-ray को सपोर्ट नहीं करते। तो जहां बात बैकवर्ड ब्लू blu ray players ऐसे जो बैकवर्ड कंपेटेबल है उनकी बात हो रही है, तो शायद इनमें रेड लेजर का भी इस्तेमाल होता होगा ताकि CD एंड dvd को सपोर्ट मिल सके। फाइनली ये जो आप लोगोज देख रहे हैं स्क्रीन पर cd, DVD और blu-ray के, ये भी आपस में एक डिफरेंशिएशन है जिससे आप कभी कोई डिस्क देखें और उस पर ये लोगो देखें तो आप समझ जाएं कि कौन सी cd है, कौन सी dvd है और कौन सी blu-ray है। साथ ही हर डिस्क पर उसकी storage capacity लिखी होती है, तो उस storage capacity से भी आप समझ सकते हैं कि ये किस टाइप का ऑप्टिकल डिस्क फॉर्मेट है। तो ये था video CD versus DVD versus Blu ray disc. I hope in point से आपको CD, DVD और blu-ray में जो डिफरेंस है उन्हें समझने में हेल्प मिली होगी। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो please like it and share it with your friends. और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please subscribe my channel also. इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा मैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। कीप वॉचिंग Spardha Gyan.